नमस्कार दोस्तों, आज हम Elementary Grade Examination के geometry का आखिरी का पार्ट नंबर 8 हम देखने वाले हैं। इसमें inscribing circles, इसके आखिरी के दो sum. Question number 19, to inscribe three circles in a given regular triangle, that, that is a equilateral triangle, in such a way that each circle will touch one side of the triangle and two other circles. प्रश्न क्रमांक 19, दिलेल्या समभुज त्रिकोणात तीन वर्तुळे अशी अंतर्लिखित करा की प्रत्येक वर्तुळ त्रिकोणाच्या एका बाजूस आणि इतर दोन वर्तुळांना स्पर्श करेल। दोस्तों, सबसे पहले क्वेश्चन पेपर में दिए हुए डिस्टेंस का एक लाइन हमें यहाँ पर बनाना है। उसके बाद अब उतना ही डिस्टेंस लेकर हमें ऊपर की तरफ एक पॉइंट से और दूसरे पॉइंट से आर्क बनाना है। अब ये जो तीसरा हमें पॉइंट मिला है इसे उन दोनों पॉइंट से हमें जोड़ना है। इससे हमें इक्विलेटरल triangle मिल जाएगा। अब इस तरह perfectly point to point line बनाने के बाद फिर हमें जो नीचे की साइड में दो साइड में जो एंगल है इन दोनों एंगल को बाइसेक्ट करना है। अब इसको बाइसेक्ट करने के लिए अंदाजे से आप राउंडर में जो डिस्टेंस लेके आर्क बनाने हैं और ये आर्क बनने के बाद जो पॉइंट हमें मिले हैं वहाँ से दोनों साइड में आर्क बनाने हैं। अब ये दोनों साइड से इस तरह दोनों साइड में आर्क बनाने के बाद जो पॉइंट, दो पॉइंट हमें मिले हैं इन दोनों पॉइंट्स को हमें जोड़ना है। अब इस तरह प्रॉपरली जो पॉइंट है उसे मार्क करके अगर हम जोड़ते हैं तो हमारी गलती नहीं होती है। अब ये हमें सेंटर पॉइंट मिला, अब ये सेंटर पॉइंट से ऊपर के एंगल से एक लाइन बनानी है। इससे क्या हो जाएगा कि सभी जो तीनों एंगल है वो हमें प्रॉपरली डिवाइड मिलेंगे। अब ये जो एंगल है यहाँ पर जो नीचे का एंगल है तो फिर से इस एंगल को हमें बाइसेक्ट करना है। अब ये बाइसेक्ट करने से क्या होगा तो हमें जो सर्कल बनाना है उसका रेडियस मिलेगा। अब इस तरह प्रॉपरली एक कन्वीनियंट डिस्टेंस लेकर हमें आर्क बनाना है। अब ये जो पॉइंट हमने प्रॉपरली उसको मार्क कर लिया, अब उसे जोड़ना है। अब यहाँ पर एक एक एम एम का डिस्टेंस बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है और इसीलिए प्रॉपरली मार्क करके ध्यान रख के हमें बनाना है। अब देखो ऊपर से जो एंगल हमने बाइसेक्ट किया था उसका जो लाइन है वहाँ पर ये लाइन टच करती है। अब ये जो सेंटर पॉइंट हमें मिला है वहाँ से नीचे की जो हमने पहले लाइन बनाई थी वहाँ तक डिस्टेंस लेकर हमें सर्कल बनाना है। सर्कल बनाने से पहले प्रॉपरली चेक कर लीजिए कि वो सर्कल बराबर नीचे की वन ये जो एक साइड है वहाँ पर से और आजू बाजू के जो दोनों एंगल हमने पहले बनाए थे उन सभी को प्रॉपरली टच करता है। अगर कुछ गलती है तो we have to correct that और या प्रॉपरली डिस्टेंस लेके हमें बनाना है। ये देखो बराबर हमने अगर डिस्टेंस परफेक्ट लिया है तो हमारा सर्कल भी एकदम परफेक्ट आता है। अब ऊपर के सेंटर से लेके जो रेडियस हमने सर्कल का सेंटर है वहाँ तक का डिस्टेंस लेकर हमें क्या करना है, सर्कल बनाना है, या आप मार्क भी कर सकते हो साइड से। तो ये जो दोनों, अ, हमने एंगल बाइसेक्ट किए थे वहाँ से वहाँ तक हमने डिस्टेंस लेके आर्क बनाया। अब उतना ही रेडियस हमें लेना है जितना हमने पहले सर्कल के लिए लिया था, और ये जो दो पॉइंट हमें मिले हैं, दो सेंटर हमें मिले हैं, वहाँ पर रखते हुए हमें सर्कल बनाने हैं। और इस तरह देखो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सर्कल ये बराबर पहले वाले सर्कल को टच कर रहा है और इस तरह ये दूसरा सर्कल भी हमारा बन गया। अब वही रेडियस कायम रखते हुए हमें ये जो तीसरा सर्कल है, ये तीसरा सर्कल भी हमें बनाना है। अब जो triangle हमने बनाया था प्रॉपरली उन सभी को हमें नेमिंग करना है। जो पॉइंट्स आए थे उन्हें भी, जो डिस्टेंस हमने लाइन बनाई उसका डिस्टेंस, ये सब हमें अच्छे से लिखना है। हम ध्यान दे के बनाएं तो Diagram परफेक्ट तैयार होता है और इस तरह हमारा Diagram तैयार हो गया। Question number 20, to inscribe 4 circles in a given regular square in a such a way that each circle will touch one side of the square and two other circles. प्रश्न क्रमांक 20, दिलेल्या चौकोनात 4 वर्तुळे अशा प्रकारे अंतर्लिखित करा की प्रत्येक वर्तुळ चौकोनाच्या एका बाजूस आणि इतर दोन वर्तुळांना स्पर्श करेल।
अब सबसे पहले जो डिस्टेंस हमें क्वेश्चन पेपर में दिया होगा उस डिस्टेंस का हमें लाइन बनाना है। अब वहाँ पर उसे आप प्रॉपरली नाम देना है लाइन का और उसका जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस आप लिख के ले सकते हैं। अब इसके बाद ये जो 8 सेंटीमीटर का हमने लाइन लिया था तो बी पॉइंट से हमने थोड़ा उसे एक्सटेंड किया, वो इसलिए कि वहाँ से हम परपेंडिकुलर बनाकर प्रॉपर तरीके से हम Square बना पाए। अब इसके लिए हमने क्या किया, वो पॉइंट लेकर वहाँ पर एक आर्क बनाया, जो दो पॉइंट मिले वहाँ से उसे परपेंडिकुलर बना के प्रॉपरली उसे जोड़ दिया। अब राउंडर में बीसी इतना डिस्टेंस लेकर हमें ऊपर की तरफ बी पे रख के हमने आर्क बनाया। अब जो पॉइंट हमें मिला वहाँ पर रख के हमने आर्क बनाना है। फिर नीचे से सी से ऊपर की तरफ आर्क, आर्क बनाना है। अब यहाँ पर हमें ये पॉइंट मिल गया। अब इन दोनों को हमें जोड़ना है। इस तरह हमारा ये जो Square है ये Square हमें मिल जाता है। अब ये जो दोनों एंगल है इन दोनों angles को हमें जोड़ना है। अब यहाँ पर हमें सेंटर मिला और उसी के साथ साथ एक एंगल भी मिला। अब इस एंगल को हमें बाइसेक्ट करना है। अब इस तरह दोनों साइड से आर्क बना के हमने इसे बाइसेक्ट किया और बाइसेक्ट करने के बाद हमने जो दो डायगोनल बनाए थे उस डायगोनल से जो एंगल बने हैं उन angles को भी हमें बाइसेक्ट करना है। इसलिए हमने ये सेंटर से दोनों साइड में आर्क बनाए। अब ये दोनों आर्क पे पॉइंट राउंडर को रखते हुए दोनों साइड से हमें आर्क बनाने हैं। इतना ही नहीं तो हमारे जितने भी चार angles है वो चारों के चारों angles को हमें बाइसेक्ट करना है। और इसीलिए हमने जो आर्क बनाए थे, चारों चार पॉइंट बनाए हैं, उन सभी से राउंडर को रखते हुए हमें आर्क बनाने हैं। अब ये जो पॉइंट यहाँ पर आया है इसे जोड़ना है। अब इसे पॉइंट्स को हमने मार्क कर दिए। अब ये मार्क करना properly line M M to M M properly जोड़ना बहुत ही ज़रूरी होता है। जितना परफेक्शन आपके लाइन में होगा उतना आपका Diagram परफेक्ट होगा। अब इससे क्या हुआ, ये जो लाइन आया इससे हमें नीचे की साइड में देखो हमने जो एंगल बाइसेक्ट किया था उसका रेडियस मिल गया और उसी रेडियस को लेकर हमने सर्कल बना दिया। अब अगले और चार सर्कल हमें बनाने हैं और उसके लिए हमने सेंटर से अभी जो डिस्टेंस है सेंटर सर्कल का वो लेकर हमने पूरा एक सर्कल बनाया, जिससे हमें बाकी और जगह पे जो हमने एंगल बाइसेक्ट किए थे उनके जो पॉइंट है वो हमें सेंटर पॉइंट उनके मिल गए, जो हमें अभी सर्कल बनाने के लिए हेल्पफुल होगा। अब जैसे हमने पहले सर्कल बनाया था उसी तरह ये सर्कल भी हमें बनाना है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि Square की एक साइड को उसने टच किया और ये जो दूसरा ये, ये साइड का सर्कल था उसके भी एक साइड को उसने टच किया। अब हमने तीसरा सर्कल हम यहाँ पर बना रहे हैं और ये सर्कल बनने के बाद आप देख रहे हैं कि अभी जो सेंटर सर्कल है उसने दोनों साइड के सर्कल को टच किया है और एक साइड को टच किया है। इस तरह देखो यहाँ पर हमारे चारों सर्कल बन गए। अब हम सभी को प्रॉपरली नेमिंग कर रहे हैं। इस तरह हमारा ये Diagram तैयार हो गया। All the best for your elementary exam.